जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों सबसे पहले तो आप सभी के लिए सॉरी कि मैं काफ़ी दिनों से अपने चैनल पर कोई भी वीडियो अपलोड नहीं कर पाया, जिसका कारण शायद आप लोग जानते होंगे, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है कि मैं डिफेंस में जॉब करता हूं, जिसके कारण मुझे इस शहर से दूसरे शहर, दूसरे शहर से तीसरे शहर, काफ़ी सारे शहरों में घूमना पड़ता रहता है, जिसकी वजह से मैं रेगुलर वीडियो अपलोड नहीं कर पाया। ठीक है, तो सॉरी, आज के बाद मैं आपके लिए उम्मीद करता हूं कि रेगुलर वीडियो अपलोड कर पाऊंगा और आपके लिए हर भर्ती की अपडेट देता रहूंगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं आर्मी रिक्रूटिंग ऑफिस Bareilly के अंतर्गत निकली वाली निकली निकली हुई आर्मी रैली भर्ती की। तो ये जो भर्ती है ये 7 जून से 30 जून 2021 के बीच में होनी है और इसकी जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशंस हैं इसमें कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स के जो बच्चे हैं भाग ले पाएंगे, ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे और भी इस भर्ती से संबंधित जो भी तथ्य हैं वो मैं आपको बिल्कुल डिटेल में बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपको इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो दोस्तों Bareilly एआरओ की तरफ से ये 2 साल में पहली भर्ती है जो कि 7 जून 2021 से 30 जून 2021 के बीच में Rajput regiment centre Fatehgarh district Farrukhabad में कंडक्ट कराई जाएगी। इस भर्ती के दोस्तों जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो 8 अप्रैल 2021 से 22 मई 2021 के बीच में आप कर पाएंगे और आपके जो ईमेल सॉरी आपका जो एडमिट कार्ड होंगे वो आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे आपको भेज दिए जाएंगे। कब? 23 मई 2021 के बाद में। ठीक है, अब बात करते हैं दोस्तों कि इस भर्ती में कौन-कौन से जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उत्तर प्रदेश की वो इस भर्ती में उनके जो बच्चे हैं वो शामिल हो सकते हैं, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है पैरा 1 में, army recruitment rally will be held for eligible candidates of districts Bahraich, Balrampur, Bareilly, Badaun, Farrukhabad, Hardoi, Lakhimpur Kheri, Pilibhit, Sambhal, Shahjahanpur, Shravasti and Sitapur. एक बार मैं डिस्ट्रिक्ट्स के नाम आपको फिर से बता देता हूँ। बहराइच, बलरामपुर, Bareilly, बदायूं, फर्रुखाबाद, हरदोई, लखीमपुर खीरी, पीलीभीत, संभल, शाहजहांपुर, श्रावस्ती और सीतापुर। तो ये जो 12 डिस्ट्रिक्ट्स हैं इनकी भर्ती दोस्तों 7 जून से 30 जून 2021 के बीच में होनी है। कहाँ पे? Rajput regiment Rajput regimental centre Fatehgarh में। ठीक है, अभी हम बात कर लेते हैं इस भर्ती में आपके लिए अप्लाई करने के लिए आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन, आपका वेट, आपकी हाइट, आपका चेस्ट, आपकी एज लिमिट कितनी होगी, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप सोल्जर जनरल ड्यूटी यानी कि सोल्जर जीडी है ये। इसके लिए आपको अगर आपको अप्लाई करना है तो साढ़े सत्रह से इक्कीस साल के बीच में आपकी एज लिमिट होनी चाहिए और एक अक्टूबर 2000 से एक अक्टूबर एक अप्रैल 2004 के बीच में जो है वो है आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी अनिवार्य है, ठीक है। हाइट आपकी 169 सेंटीमीटर और चेस्ट आपका 50 केजी और आपकी जो सॉरी वेट आपका 50 केजी और चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर होना अनिवार्य है। सोल्जर जीडी में आपको अप्लाई करने के लिए टेंथ पास होना ज़रूरी है। आपके लिए आपकी जो क्लास टेंथ में सेकंड डिवीजन यानी कि 45% मार्क्स होने चाहिए और किसी भी सब्जेक्ट में आपके 33% मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए। उसके बाद में है दोस्तों सोल्जर टेक्निकल। तो सोल्जर टेक्निकल की भर्ती देखने के लिए साढ़े सत्रह से तेईस साल तक आपकी एज लिमिट होनी चाहिए। एक अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे से एक अप्रैल 2004 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपकी जो हाइट है वो 169 सेंटीमीटर, वेट आपका 50 केजी और चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर होना है। अब सबसे खास बात क्या है इसमें, सबसे खास बात है आपकी एजुकेशन। ज़्यादातर स्टूडेंट्स की एजुकेशन में डाउट रहता है क्योंकि इसमें चेंजमेंट होते रहते हैं। तो दोस्तों सोल्जर टेक्निकल के लिए आपको अप्लाई करने के लिए आपकी जो मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो टेन प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट पास होना चाहिए और आपके पास में सब्जेक्ट कौन कौन से होने चाहिए आपके पास में दोस्तों फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ, ठीक है, एंड इंग्लिश, ये चार सब्जेक्ट आपके पास में होना अनिवार्य है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और इंग्लिश, ये चार सब्जेक्ट आपके पास में होना अनिवार्य है। और आपकी टोटल जो ओवरऑल परसेंटेज है वो पचास परसेंट और किसी भी सब्जेक्ट में आपके फोर्टी परसेंट मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए। नेक्स्ट आपको soldier nursing assistant. Soldier nursing assistant का हाइट, वेट, एज बिल्कुल सेम है। यहाँ पर केवल सब्जेक्ट में थोड़ा सा चेंज है। यहाँ पर physics, chemistry, math, sorry physics, chemistry, biology और इंग्लिश होना जरूरी है। बाकी परसेंटेज और आपकी जो सब कुछ सेम है, ठीक है। उसके बाद में आता है आपका सोल्जर क्लर्क। सोल्जर क्लर्क की दोस्तों आपकी जो साढ़े सत्रह से तेईस साल आपकी एज लिमिट होनी चाहिए। एक एक अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे से एक अप्रैल दो हज़ार चार के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। यहाँ पर सबसे बड़ा अंतर होता है दोस्तों हाइट का। क्लर्क में हाइट बहुत कम ली जाती है, तो अगर आपकी हाइट 162 सेंटीमीटर है तब भी आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। मतलब यहाँ पर जो मिनिमम हाइट रिक्वायरमेंट है वो है आपकी एक सौ बासठ सेंटीमीटर लंबाई की आपको आवश्यकता है ओनली बस। टेन प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट पास होना चाहिए दोस्तों आपको किसी भी स्ट्रीम में, और आपके पास में मैथ होना जरूरी है, ठीक है।
और आपके टोटल जो ओवरऑल परसेंटेज है वो 60 परसेंट होने चाहिए, किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में आपके 50 परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट आता है दोस्तों आपका सोल्जर ट्रेड्समैन एट्थ पास और टेंथ पास, ठीक है। तो दोनों के लिए ही दोस्तों आपकी एज लिमिट सेम है, हाइट आपकी बिल्कुल सेम है, आपकी जो वेट है उसमें आपका दोनों में थोड़ा सा बदलाव किया गया है बाकी भर्तियों से। यहाँ पर आपको दो के जी कम ले रहे हैं, फोर्टी एट के जी लिया जा रहा है और आपको जो चेस्ट है उसमें भी एक सेंटीमीटर का अंतर है, दोनों के लिए ही आपको 76 सेंटीमीटर हाइट आपका चेस्ट होना जरूरी है। उसके बाद दोस्तों chef, dresser, washerman and steward post के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको टेन इंटरमीडिएट सॉरी तो आपको क्लास टेंथ पास होना ज़रूरी है। और अगर आप हाउस कीपर या फिर मैस कीपर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप अगर आठवीं पास हैं तो भी आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों कुछ दिया गया है जो कि मैं आपको खास तौर पर बता देना चाहता हूँ। आपका फिजिकल, तो जो फिजिकल है आपका वो 1.6 किलोमीटर होगा, उसके बाद रनिंग होगी, उसके बाद में आपका बीम होगा, फिर नाइन फीट डिच होगी, फिर जिग जैग बैलेंस होगी, ठीक है। उसके बाद में ग्रुप वन में आपकी अगर आप पाँच मिनट तीस सेकेंड तक आप अपना 1600 मीटर की रनिंग जो है आप अगर पाँच मिनट तीस सेकेंड तक पास कर लेते हैं तो आपको सिक्सटी मार्क्स दिए जाएंगे। और पाँच मिनट इकतीस सेकंड से पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड के बीच में अगर आप रनिंग पास करते हैं तो आपको फोर्टी एट मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक है। अगर आप दस बीम लगाते हैं तो आपको चालीस मार्क्स, नौ बीम लगाते हैं तो आपको तैंतीस मार्क्स, आठ बीम लगाते हैं तो आपको सत्ताईस मार्क्स, सात बीम लगाते हैं तो आपको ट्वेंटी वन मार्क्स और छः बीम लगाते हैं तो आपको सिक्सटीन मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक है। नाइन फीट डिच और जिगजैग बैलेंस जो है वो आपको नीड टू क्वालिफाई करना है, इसके लिए आपको कोई भी मार्क्स नहीं दिया जाएगा, आपको ओनली क्वालिफाई करना होना जरूरी है, ठीक है। तो ये थी दोस्तों भर्ती की डिटेल। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बता देना। एक बार आपको फिर से बता दूं कि आपकी जो यहाँ पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो 8 अप्रैल 2021 से 22 मई 2021 के बीच में स्टार्ट हैं। मतलब आप आठ मई आठ अप्रैल से 22 मई के बीच में आप अपने online registration W W W dot join Indian army dot N I C dot in पर जाके कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। बस आप लोगों से एक उम्मीद है कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे अपने दोस्तों के साथ में, अपने रिलेटिव्स के साथ में, जो भी आपके ऐसे जानने वाले हैं जो आर्मी की तैयारी कर रहे हैं। तो बस यही आपसे मुझे चाहिए और कुछ नहीं चाहिए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।